न्यूयोक शहर में बीते दिन मैट गाला 2023 इवेंट और्गनाईज किया गया इस मौगे पर आलिया भट ने मैट गाला इवेंट में अपना डेब्यू किया एक्ट्रेस इवेंट पर वाइड गाउन में नजर आई रेड कार्पेट पर उनका प्रिंसेस लुक बेहर सुर्खिय में रहा हला कि उनकी इस लुक की तुलना 75th कांस फिल्म फेस्टिवल के दौरान दिपिका पादुकोन के पल्स लुक से की जा रही है आलिया ने सोचल मीडिया पर मैट गाला डेब्यू की फोटो शेयर करते हुए खुशी जाहिर की है उन्होंने लिखा मैट गाला काल्स ल आगे लिखा मैं कुछ ऐसा करना चाहती थी जो अलग हो और खास और भारत में बनाया गया हो प्रबल गुरंग ने प्यार और महनत से एक लाग मोतियों की कढाई से बना ओटफिट तयार किया है शोचल मीडिया पर आलिया की फोटो सामने आते ही लोगों ने अपना अलग- ऐसे भी है जो आलिया की लुक की तुलना दिपिका के कांस लुक से कर रहे हैं बता दे कि दिपिका 2017, 2018 और 2019 में मैट गाला इवेंट में शिर्कत कर चुकी है आलिया के अलावा इवेंट में एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा पती निक जोनस के साथ पहुची इस मौकी पर कपल ब्लैक आउटफिट में ट्वीनिंग करता नजर आया निूड मेकप के साथ प्रियंका ने डाइमन नेकलेस क्यारी किया बता दे कि प्रियंका ने 2017 में मैट गाला डेब्यू किया था इस साल की कॉस्ट्यम इंस्टिटूट एक्जिबिशन की थिम लेगर फेल्ड में हैं बता दे कि साल 2019 में काल्स का दिहान थो गया था इससे तरी की जानकारी के लिए सुब्सक्राइब करें दन्यूज इंडीज